Polity की क्लासेस चल रही थी और Polity की क्लासों में हमने संसद के बारे में देखा था और संसद के दो सदन देख चुके हैं हम। संसद के दो जो सदन थे, एक था लोकसभा और दूसरा था राज्यसभा, जिसमें हमने लोकसभा के बारे में पूरा डिटेल देख लिया था। आज जो है हम संसद का दूसरा सदन जिसे राज्यसभा कहते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले राज्यसभा के कुछ उपनाम है, इसे और किन किन नामों से जाना जाता है उन उपनामों के बारे में देखेंगे। तो उपनाम के अंदर देखा जाए तो सबसे पहला राज्यसभा का उपनाम है राज्यों का सदन। क्या नाम है? राज्यों का सदन। इसलिए राज्यों का, इसे राज्यों का सदन क्यों कहते हैं, उसके पीछे एक रीज़न है कि राज्यसभा के जो सांसद होते हैं, राज्यसभा का जो सांसद होगा उनका निर्वाचन जो है हर राज्य की विधानसभा के जो सदस्य होते हैं उन सदस्यों द्वारा किया जाता है। जबकि हमने लोकसभा में पढ़ा कि लोकसभा के सदस्यों का निर्वाचन सीधी जनता द्वारा किया जाता है, वैसा यहाँ राज्यसभा में नहीं है। राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन जनता नहीं करके जनता द्वारा निर्वाचित कुछ व्यक्ति होते हैं जिन्हें विधायक कहा जाता है। हर राज्य में विधायक होते हैं और वो विधायक विधानसभा में बैठते हैं। तो उन विधानसभा के विधायकों द्वारा राज्यसभा के सदस्यों का क्या किया जाता है, निर्वाचन किया जाता है। इसलिए इसको राज्यों का सदन कहते हैं। दूसरा नाम देखा जाए तो मनोनीत सदन। जब हमने राज्य, राज्य लोकसभा पढ़ी तब हमने देखा था कि लोकसभा का नाम निर्वाचित सदन था, जबकि अगर राज्यसभा देखें तो उसका नाम जो है मनोनीत सदन है। इसके पीछे रीज़न ये है कि राज्य, राज्यसभा में राष्ट्रपति बारह व्यक्तियों को मनोनीत करता है, यानी अपनी इच्छा से क्या करता है, मनोनीत करता है। वो बारह व्यक्ति कौन होते हैं उनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। फिर इसका अगला उपनाम है स्थायी सदन। जबकि लोकसभा जब हमने पढ़ी तो लोकसभा एक अस्थायी सदन था, उसको क्या है कि भंग किया जा सकता था राष्ट्रपति द्वारा, लेकिन राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता, इसलिए इसे स्थायी सदन कहते हैं। उच्च सदन, इसका एक अन्य नाम है उच्च सदन। जब हमने लोकसभा देखी तो लोकसभा का निम्न सदन था जिसका नाम क्या होगा, उच्च सदन। ये उच्च सदन है इसलिए इसे वरिष्ठ सदन भी कहा जाता है। ये सारे इसके उपनाम हैं। उपनामों के बाद अगर बात करें सदस्य संख्या की कि कितने व्यक्ति जो है राज्यसभा के सांसद है या राज्यसभा के सदस्य है, तो राज्यसभा में अधिकतम अगर व्यक्ति देखा जाए, अधिकतम मैक्सिमम, तो अधिकतम 250 व्यक्ति जो है राज्यसभा के सदस्य अथवा राज्यसभा सांसद होते हैं। अधिकतम 250 होते हैं। इन 250 में से 238 व्यक्ति, कितने, 238 व्यक्ति जो है निर्वाचित होते हैं, यानी उनका क्या किया जाता है, निर्वाचन होता है। कहाँ से होता है, अलग-अलग राज्यों की विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा क्या किया जाता है, निर्वाचन किया जाता है। और 12 व्यक्ति जो है उनको मनोनीत किया जाता है। मनोनीत कौन करता है, मनोनीत करने का प्रावधान राष्ट्रपति के पास है। राष्ट्रपति 12 व्यक्तियों को मनोनीत करता है, यानी that means वो इलेक्शन नहीं लड़ते, वो 12 व्यक्ति, उनको राज्य राष्ट्रपति अपनी इच्छा से मनोनीत करता है और राज्यसभा का क्या बना देता है, सांसद बनाता है। अब बात करें, ये तो थी अधिकतम सदस्यों की, वर्तमान में कितने राज्यसभा सदस्य हैं, तो वर्तमान में अगर देखा जाए तो कुल 245 व्यक्ति जो है राज्यसभा के सांसद है। वर्तमान में 245 व्यक्ति राज्यसभा के सांसद है। 245 में से 233 व्यक्ति जो है अलग-अलग राज्यों से निर्वाचित होकर आते हैं। भारत के बहुत सारे राज्य हैं और उन राज्यों से 233 व्यक्ति निर्वाचित होकर जाते हैं और 12 व्यक्तियों को राष्ट्रपति क्या करता है, मनोनीत करता है, जो मैंने अभी बताया था आपको।
अब बात आती है मेन इंपॉर्टेंट बात कि जब हमने लोकसभा पढ़ा तो लोकसभा की राजस्थान से राजस्थान से लोकसभा में सीटें पड़ी थी तो राजस्थान से लोकसभा में सीटें थी पच्चीस। और बात करें राज्यसभा से तो राज्यसभा में राजस्थान से सीटें कितनी हैं? राज्यसभा से राजस्थान में सीटें हैं दस, यानी दस व्यक्ति जो है राजस्थान से राज्यसभा में निर्वाचित होकर जाते हैं और लोकसभा में पच्चीस व्यक्ति निर्वाचित होकर जाते हैं। यहाँ क्वेश्चन ये आता है कि लोकसभा में राजस्थान की कितनी सीटें हैं, तो लोकसभा में तो है पच्चीस, अगर पूछे राज्यसभा में तब आपको करना है दस। लेकिन अगर आपसे पूछ ले कि संसद में राज्यसभा, संसद में राजस्थान की कितनी सीटें हैं, तब पच्चीस प्लस दो दस करेंगे तब कितना आएगा अपना पैंतीस। तो संसद में कुल सीटें कितनी है राजस्थान की? पैंतीस। क्लियर है? आगे देखिए इसी इसलिए कैटेगरी में आगे ये हमने देख ली थी सदस्य संख्या, वर्तमान सदस्य देख लिए, मूल सद, अधिकतम सदस्य देख लिए। अब बात करते हैं इनके निर्वाचन की, यानी राज्यसभा का जो निर्वाचन है, यानी जो जो व्यक्ति राज्यसभा का सांसद है उसका निर्वाचन किस प्रकार होता है, उसके निर्वाचन में कौन भाग लेता है उसके बारे में देखेंगे कि जो निर्वाचन की प्रक्रिया है, यह प्रक्रिया राज्यसभा राजस्थान सॉरी राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन जनता द्वारा होता है। हमने पहले भी पढ़ा था कि संसद के जो सदस्य हैं उनका निर्वाचन जनता द्वारा होता है, लेकिन लोकसभा के सदस्य देखें उनका निर्वाचन प्रत्यक्ष होता था। जनता द्वारा कैसे होता था? प्रत्यक्ष, यानी उनको वोट जनता सीधा देती थी। अब बात करते हैं राज्यसभा की, तो राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन जनता द्वारा होता है लेकिन प्रत्यक्ष नहीं होकर कैसा होता है? अप्रत्यक्ष, यानी इनडायरेक्टली होता है। इनडायरेक्टली होता है दैट मीन्स वोट जो है जनता नहीं देके जनता द्वारा निर्वाचित या कोई व्यक्ति होता है, एक उन जिन्हें विधायक कहा जाता है, तो इनका जो निर्वाचन है राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन जनता द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से एकल संक्रमणीय मत प्रणाली द्वारा विभिन्न राज्यों की विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा होता है। यानी राज्यसभा के जो सदस्य हैं उनका निर्वाचन कौन करता है? अलग अलग राज्यों की विधानसभाओं के सदस्य, और विधानसभा सदस्य जो होते हैं जिन्हें विधायक कहा जाता है। तो हर राज्य में कुछ विधायक होते हैं, वह विधायक क्या है, अपने अपने राज्यों से राज्यसभा के सांसदों को चुनते हैं। दैट मीन उनकी जो वोटिंग प्रोसेस होती है उसमें सिर्फ विधायक ही भाग लेते हैं। क्लियर है बात? अब कौन कौन सा व्यक्ति है, कौन कौन व्यक्ति है, यानी उसमें क्या योग्यता होनी चाहिए जो राज्यसभा का सदस्य बन सकता है या निर्वाचित होने के लिए। तो कोई भी व्यक्ति जो है राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए आवेदन कर सकता है, लेकिन उसमें राज्यसभा सदस्य चुने जाने की जो योग्यता निर्धारित की गई है वह योग्यता होना आवश्यक होता है। क्लियर है? राज्यसभा का सदस्य, राज्यसभा सदस्य का चुनाव लड़ने के लिए पहले क्या था कि जो चुनाव होता था उसमें जो व्यक्ति जो था राज्यसभा से जो खड़ा होता था, जो आवेदक होता था राज्यसभा से सांसद बनने के लिए, वह उसी राज्य का होना आवश्यक था। लेकिन एक अधिनियम लाया गया, जनप्रति अधिनियम, जनप्रतिनिधि अधिनियम 2003। कौन सा अधिनियम? जनप्रतिनिधि अधिनियम 2003। उसके तहत यह प्रावधान किया गया कि यह आवश्यक नहीं है कि चुनाव लड़ने वाला उम्मीदवार संबंधित राज्य का ही मूल निवासी हो। जैसे कि हम बात करें अपने राजस्थान की, राजस्थान से राज्यसभा सीटें कितनी हैं? दस। क्लियर है? राजस्थान से राज्यसभा सीटें कितनी हैं? दस। तो दैट मीन्स वो जो दस व्यक्ति राज्यसभा में चुनकर जाएंगे या राज्यसभा में निर्वाचित होकर जाएंगे, राज्यसभा के सांसद बनेंगे, वह व्यक्ति आवश्यक नहीं है कि वह राजस्थान से जा रहे हैं, लेकिन आवश्यक नहीं है कि वह राजस्थान के मूल निवासी हो। दैट मीन्स भारत का कोई भी व्यक्ति राजस्थान से भी राज्यसभा सदस्य बन सकता है। जैसे अभी बात करें वर्तमान में मनमोहन सिंह जो है राज्यसभा में सदस्य है और वो राजस्थान की राज्यसभा सदस्य है। कहाँ से है? राजस्थान के, जबकि वो राजस्थान के मूल निवासी नहीं है। क्लियर है बात? ये थी निर्वाचन की प्रोसेस। इसमें क्या है कि जब हमने लोकसभा पढ़ी तब उसमें जो मतदान होता था वह गुप्त मतदान होता था। कैसा होता था? गुप्त मतदान। देखिए दैट मीन्स हम अपना वोट किसी को नहीं बता सकते थे। जबकि राज्यसभा में जो मतदान होता है विधायक देते हैं वोट, और जो मतदान होता है वो कैसा होता है? खुला मतदान। दैट मीन्स हम अपना वोट जो है दूसरे व्यक्ति को बता सकते हैं। ये थी बात निर्वाचन की। अब निर्वाचन के बाद बात करते हैं मनोनयन की। मैंने जब पहले हमने पढ़ा राज्यसभा के सदस्यों की संख्या के बारे में, तब हमने कहा था कि एक, एक तो इसमें निर्वाचित होते हैं कुछ व्यक्ति और कुछ व्यक्तियों का क्या किया जाता है, मनोनयन किया जाता है। तो निर्वाचित तो हमने देख ली कि किस प्रकार उनका निर्वाचन होता है। अब बात करते हैं मनोनयन की, यानी मनोनीत कैसे की जाती हैं, कौन होते हैं, कैसे इनकी क्या प्रोसेस है उसके बारे में। तो राष्ट्रपति क्या करता है, साहित्य तीन तीन चार क्षेत्र है, साहित्य, कला, विज्ञान एवं समाज क्षेत्र, समाज सेवा। साहित्य, कला, विज्ञान एवं समाज सेवा के क्षेत्रों से बारह सदस्यों का राज्यसभा में क्या करता है, मनोनयन करता है। यानी इनमें जो टॉप अच्छे व्यक्ति होते हैं, जो इन क्षेत्रों में अच्छा प्रतिनिधित्व करते हैं, उन व्यक्तियों को क्या करता है, राज्यसभा में सांसद बनाता है। क्या करता है, सांसद बनाता है। कौन बनाते हैं? राष्ट्रपति महोदय। अब ये जो है इन मनोनीत सदस्यों को कहा जाता है कि मंत्री बन सकते हैं या नहीं बन सकते। देखो सारे व्यक्ति मंत्री नहीं बन सकते। जैसे संसद में जितने भी व्यक्ति है जो मंत्री सदस्य है संसद के, सांसद है, सभी व्यक्तियों को मंत्री नहीं बनाया जाता। लेकिन बात आती है मनोनीत सदस्यों की, क्या मनोनीत सदस्य मंत्री बन सकते हैं या नहीं बन सकते, तो उसके बारे में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि मनोनीत सदस्यों को मंत्री बनाया जा सकता है। मनोनीत सदस्य को क्या बनाया जा सकता है, मंत्री बनाया जा सकता है। तथा यदि वह व्यक्ति किसी राजनीतिक दल की सदस्यता ग्रहण ग्रहण करना चाहे, देखो वो क्या है कि किसी पार्टी से नहीं आता है, उसको क्या है राष्ट्रपति मनोनीत करता है, ना तो वो बीजेपी से है ना कांग्रेस से। लेकिन मनोनीत होने के बाद अगर वो किसी पार्टी की सदस्यता ज्वाइन करना चाहता है, किसी राजनीतिक दल की सदस्यता ज्वाइन करना चाहता है, तो उसको क्या करना पड़ेगा, वह अपने मनोनयन के मनोनयन के छः माह पश्चात, कितने समय बाद, छः माह बाद, यानी जो मनोनीत हो गया राज्यसभा का सांसद बन गया, उसके छः माह बाद वह किसी भी पार्टी की सदस्यता ग्रहण कर सकता है। ये बात थी मनोनयन की। अब यहाँ सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात आती है कि राजस्थान से कितने व्यक्ति है जो राज्यसभा में मनोनीत हुए हैं। तो राजस्थान से अभी तक सिर्फ एकमात्र एक ही व्यक्ति राज्यसभा में मनोनीत हुए, उनका नाम पूछा जाता है एग्जाम में, और उनका नाम है डॉक्टर नारायण सिंह माणकलाव। डॉक्टर नारायण सिंह माणकलाव है राजस्थान से जो राज्यसभा में मनोनीत हुए थे। दैट मीन्स उन्होंने कोई इलेक्शन नहीं लड़ा, लेकिन उन्हें राष्ट्रपति ने क्या किया था, राज्यसभा का सांसद बनाया, मनोनीत किया। किस क्षेत्र में किया? इन्हें 2003 से 2009 के बीच ये राज्यसभा सांसद रहे और इन्हें समाज सेवा के क्षेत्र से नशा मुक्ति अभियान चलाया था इन्होंने, नशा मुक्ति अभियान। तो समाज सेवा के क्षेत्र से इन्हें राष्ट्रपति ने राज्यसभा में क्या किया, मनोनीत किया था। क्लियर है बात। निर्वाचन की प्रोसेस देख ली, मनोनयन की देख ली। मनोनयन के बाद देखते हैं योग्यता कि राज्यसभा सदस्य बनने के लिए आप में क्या क्या योग्यता होनी चाहिए, कौन व्यक्ति है जो राज्यसभा सदस्य बन सकता है। योग्यता में अगर बात करें सबसे पहले आयु की बात, किसकी बात करेंगे, आयु की। लोकसभा में आयु जो हमने देखी थी वह थी 25 वर्ष। तो उसी समय मैंने आपको बताया था कि लोकसभा एक निम्न सदन है, इसमें आयु 25 वर्ष है, जबकि राज्यसभा कैसा सदन है, उच्च सदन। तो राज्यसभा में आयु भी ज़्यादा होगी 25 से। तो राज्यसभा सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष होना आवश्यक है, यानी कम से कम 30 वर्ष जिसकी आयु है वो राज्यसभा सदस्य के रूप में आवेदन कर सकता है। पहली बात। दूसरी योग्यता, वह भारत का नागरिक हो। सेम जो योग्यता जो हमने लोकसभा में पढ़ी वही है, सिर्फ एज का डिफरेंस आएगा। वह पागल या दिवालिया नहीं हो, वह किसी लाभ के पद पर कार्यरत नहीं होना चाहिए, ये उसकी क्या है, योग्यता होती है। अब बात करते हैं इनका कार्यकाल कितना होता है। तो हमने जब बात की थी लोकसभा की, तो लोकसभा का एक कार्यकाल देखा था कि लोकसभा पाँच वर्ष के लिए होती है और हर पाँच वर्ष बाद नवीन लोकसभा का गठन किया जाता है, जबकि राज्यसभा में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि राज्यसभा का कोई कार्यकाल नहीं होता है। राज्यसभा एक कैसा सदन है, हमने पढ़ा कि राज्यसभा स्थायी सदन है। कैसा सदन है, स्थायी, दैट मीन्स परमानेंट है, उसका कोई टाइम नहीं होता है, वो परमानेंट बनी हुई है, उसको भंग नहीं कर सकते हैं, उसको विखंडन नहीं कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि पाँच साल बाद राज्यसभा नहीं बन जाएगी, राज्यसभा वैसे ही रहेगी। राज्यसभा संसद जो है, तो राज्यसभा का कार्यकाल नहीं होता है, यह एक स्थायी सदन है। दूसरी बात, इसके सदस्यों का कार्यकाल होता है, जबकि लोकसभा जो है पाँच सात साल बाद भंग हो जाती है। लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल देखा था हमने पाँच वर्ष, लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल देखा हमने पाँच वर्ष, जबकि राज्यसभा जो है उच्च सदन है और इसके सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है, छः वर्ष होता है। कितना होता है, छः वर्ष। दोनों में डिफरेंस है, ध्यान रखें। फिर बात करें, ये जो सदस्य है छः वर्ष के लिए निर्वाचित मनोनीत होते हैं या निर्वाचित होते हैं, इनमें से इन सदस्यों में से हर दो वर्ष बाद, कितने वर्ष बाद, प्रति दो वर्ष बाद एक बटा तीन सदस्य यानी एक तिहाई सदस्य जो है वो क्या हो जाते हैं, सेवानिवृत्त हो जाते हैं और उनके स्थान पर नए व्यक्ति चुने जाते हैं या नए व्यक्ति मनोनीत होते हैं। ये था इनका कार्यकाल। योग्यता देख ली हमने, कार्यकाल देख लिया। बात करते हैं अधिवेशन की। हमने लोकसभा में भी अधिवेशन पढ़ा था। अधिवेशन का मतलब होता है मीटिंग अथवा बैठक से। अधिवेशन का तात्पर्य क्या है? अधिवेशन से तात्पर्य है बैठक अथवा मीटिंग से। अब ये अधिवेशन कितना होना चाहिए? सॉरी, यहाँ लोकसभा लिख दिया है, इसको राज्यसभा माने। लोकसभा में जो हमने अधिवेशन देखा वो था न्यूनतम दो अधिवेशन, यानी एक वर्ष में कितनी बैठक होना आवश्यक है, दो। तो राज्यसभा में भी सेम प्रोसेस है। राज्यसभा में भी एक वर्ष में न्यूनतम दो बैठक अथवा दो अधिवेशन होना आवश्यक है। जब हमने लोकसभा की बात की, दो बैठकों की बात की, तो हमने देखा था कि दोनों अधिवेशनों के बीच यानी दोनों बैठकों के बीच कितने समय का अंतर होना चाहिए। तो लोकसभा में देखा कि न्यूनतम देखो एक वर्ष में दो बैठक करानी है और दोनों बैठकों के बीच छः माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। और वही प्रोसेस राज्यसभा में भी होती है। राज्यसभा में भी एक वर्ष में दो माह दो बैठकों का होना आवश्यक है और इन दो बैठकों के मध्य या दो अधिवेशनों के मध्य छः माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए।
क्लियर है बात? जैसे अधिवेशन देखा था उसी तरह गणपूर्ति अथवा कोरम भी देखा था हमने लोकसभा में। गणपूर्ति अथवा कोरम किसको कहते हैं? यानी किसी बैठक के लिए, कोई मीटिंग करवानी, किसी बैठक अथवा अधिवेशन के लिए न्यूनतम कितने व्यक्ति उपस्थित होना होने चाहिए, यानी कम से कम कितने व्यक्ति उस बैठक में होने चाहिए, उसको कहा जाता है गणपूर्ति अथवा कोरम। हमने लोकसभा में देखा था कि कुल कितनी गणपूर्ति होना आवश्यक है, तो लोकसभा में हमने देखा कि कुल एक बटा दस सदस्य, यानी कुल सदस्यों का एक बटा दस सदस्य उस अधिवेशन अथवा मीटिंग में होने आवश्यक थे। उसी तरह बात करते हैं राज्यसभा की, तो राज्यसभा के अधिवेशन में अथवा राज्यसभा की मीटिंग में, में उसमें भी सेम एक बटा दस सदस्यों का उपस्थित होना आवश्यक होता है। इसको कहा जाता है गणपूर्ति अथवा कोरम। अधिवेशन देख लिया, गणपूर्ति देख ली, कोरम देख लिया। अब बात करेंगे हम पदाधिकारी के बारे में। जैसे हमने लोकसभा में देखा उसके भी पदाधिकारी थे, एक थे अध्यक्ष और एक कौन थे? उपाध्यक्ष। तो उसी तरह राज्यसभा में भी अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं। तो उन राज्यसभा के अध्यक्ष को तो सभापति कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सभापति। राज्यसभा का सभापति, ठीक। और लोकसभा में लोकसभा का अध्यक्ष होता है। तो सभापति होता कौन है? तो जो भारत का उपराष्ट्रपति होता है, देखिए ध्यान रखें, राष्ट्रपति नहीं, मैं उपराष्ट्रपति बोल रहा हूँ। भारत का जो उपराष्ट्रपति होता है वह राज्यसभा का क्या होता है? सदस्य होता है, सॉरी सभापति होता है। क्या होता है? सभापति। लेकिन इसके बारे में एक बात स्पेशल है, जब हमने लोकसभा पढ़ी तो लोकसभा का अध्यक्ष जो था वह लोकसभा का सदस्य ही था, लेकिन राज्यसभा का सभापति जो है वो उपराष्ट्रपति होता है, लेकिन वह उपराष्ट्रपति जो है इस राज्यसभा का सदस्य नहीं होते, नहीं होता है। और उपराष्ट्रपति जो है राज्यसभा का सदस्य नहीं होने के बावजूद भी इसका क्या करता है? सभापति होता है। अब बात करें इसके कार्यकाल की। देखो राज्यसभा का कार्यकाल हमने पढ़ा छः वर्ष, सॉरी राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना पढ़ा? छः वर्ष। जबकि उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष के लिए होता है? पाँच वर्ष के लिए। कितने वर्ष के लिए? पाँच वर्ष के लिए। बात का ध्यान रखें, लोकसभा में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं, राज्यसभा में सभापति और उपसभापति होता है। सभापति कौन होगा? भारत का उपराष्ट्रपति, भारत का उपराष्ट्रपति। लेकिन वह उपराष्ट्रपति इस राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, जबकि लोकसभा का अध्यक्ष लोकसभा का क्या होता है? सदस्य होता है। लोकसभा के सदस्य की जो कार्यकाल देखा वो पाँच वर्ष था, और राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल देखा हमने वो था छः वर्ष, लेकिन राज्यसभा के सभापति का कार्यकाल कितना होगा? मात्र पाँच वर्ष। ये बात थी सभापति की। अब बात करें उपसभापति। जैसे लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष थे, उसी तरह राज्यसभा में सभापति और उपसभापति। उपसभापति जो है राज्यसभा के सदस्यों में से ही, राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं उनमें से ही किसी एक व्यक्ति को राज्यसभा का क्या बनाया जाता है? उप उपसभापति बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है? उपसभापति। दैट मीन्स ये राज्यसभा का क्या होगा? सदस्य होगा। क्लियर है? अब राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितना था? छः वर्ष। तो उपसभापति का कार्यकाल भी कितना होगा? छः वर्ष होगा। ये बात थी इनके कार्यकाल की। अब बात करें इनके कार्य क्या है, पदा पदाधिकारियों के कार्य क्या है, सभापति और उपसभापति के कार्य क्या होते हैं, ये क्या कार्य करते हैं। तो जो हमने लोकसभा में पढ़े सेम वही कार्य इनके राज्यसभा में होंगे। पहला कार्य सदन में शांति और अनुशासन बनाए रखना, सदन में शांति और अनुशासन बनाए रखना। दूसरा कार्य सदस्यों को, यानी जो सदस्य होंगे उन सदस्यों को विषय पर बोलने की क्या देना, अनुमति देना। यानी सदस्य अगर कोई बात रखना चाहते हैं, कोई प्रस्ताव रखना चाहते हैं, तो उनके बोलने की अनुमति कौन देगा? राज्यसभा के सभापति अथवा उपसभापति जो होगा वो देगा, यानी जो वहाँ पर उस मीटिंग की अध्यक्षता कर रहा होगा राज्यसभा की बैठक की। फिर बात करते हैं तीसरा कार्य, धन विधेयक का निर्धारण करना। यानी कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं, इसका निर्धारण कौन करता है? राज्यसभा का सभापति करता है। सदन में दल बदल संबंधी अयोग्यताओं का निर्धारण करना। कोई व्यक्ति अगर राज्यसभा में निर्वाचित होने के बाद दल बदल देता है तो उसकी अयोग्यता यानी वो उस दल की योग्य है अथवा नहीं, उसकी उसका निर्धारण भी कौन करेगा? उसका सभापति करता है अथवा अध्यक्ष करता है। फिर बात करें कि अध्यक्ष को, हाँ, फिर बात जो हमने लोकसभा में देखी थी कि लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वह लोकसभा में किसी भी विषय पर मत नहीं दे सकता, लेकिन जब पक्ष और विपक्ष के मत बराबर हो जाते थे तब अध्यक्ष क्या करता था? वोट देता था, और वो वोट क्या कहलाता था? निर्णायक मत कहलाता था। तो सेम उसी तरह राज्यसभा में भी होता है। राज्यसभा का अध्यक्ष जो होता है या जो सभापति होता है उसे राज्यसभा के किसी विषय पर मत देने का अधिकार नहीं होता है, लेकिन पक्ष और विपक्ष के जब मत बराबर हो जाते हैं, मत बराबर हो जाते हैं, वोट बराबर हो जाते हैं, ऐसी स्थिति में वह क्या कर सकता है? निर्णायक मत दे सकता है। कौन दे सकता है? सभापति। क्लियर है बात? यही सेम कंडीशन हमने देखी थी। अब बात करते हैं त्याग पत्र की। जब लोकसभा में त्याग पत्र देखा तो उसी तरह राज्यसभा में भी त्याग पत्र होता है। तो राज्यसभा के जो सदस्य होंगे, राज्यसभा के सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देंगे? राज्यसभा के सदस्य सभापति को देंगे। किसको देंगे? सॉरी, यहाँ थोड़ा सा सभापति करेक्शन कर दिए। राज्यसभा जो सदस्य है अपना त्याग त्याग पत्र सभापति को देते हैं, ठीक, सभापति अथवा उपसभापति को, सॉरी, राज्यसभा के सदस्य अपना त्यागपत्र सभापति को देते हैं, और सभापति कौन होता है? भारत का उपराष्ट्रपति होता है। और राज्यसभा का अगर सभापति अपना त्यागपत्र देना चाहे, सभापति जिसे उपराष्ट्रपति कहते हैं, तो अपना त्यागपत्र किसको देगा? वो अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देगा। बात को वापस समझे, राज्यसभा के सदस्य अथवा उपसभापति, राज्यसभा के सदस्य अथवा उपसभापति अगर त्यागपत्र देना चाहते हैं तो वह तो देंगे सभापति को। क्लियर है बात? और सभापति अगर त्यागपत्र देना चाहता है अपने पद से तो वह किसको देगा? भारत के राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र सौंपता है। फिर बात करते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों की, कि बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इन्हें आपको याद को आपको याद करना ही पड़ेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं प्रथम राज्यसभा के सभापति। तो भारत के जो प्रथम उपराष्ट्रपति थे वह प्रथम राज्यसभा के क्या थे? सभापति थे, और वह कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। फिर बात करें प्रथम राज्यसभा उपसभापति, सभापति तो थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन, तो उपसभापति कौन थे? उपसभापति थे श्रीमान S V Krishna Murthy Rao, S V Krishna Murthy Rao. वर्तमान में राज्यसभा सभापति कौन है? तो वर्तमान में भारत के जो उपराष्ट्रपति हैं श्री वेंकैया नायडू, वेंकैया नायडू, वह भारत के क्या है? सभापति, राज्यसभा के सभापति हैं और भारत के उपराष्ट्रपति है। वर्तमान राज्यसभा का उप उपसभापति कौन है? तो उपसभापति का पद बहुत समय से खाली चल रहा था और अभी वर्तमान में जो है हरिवंश नाम है इनका। हरिवंश जो है राज्यसभा के उपसभापति हैं। ये देख लिए थे हमने, राज्यसभा के सभापति देख लिए, प्रथम सभापति देख लिया, प्रथम उपसभापति देख लिया, वर्तमान सभापति देख लिया और वर्तमान उपसभापति देख लिया। हमने पूरी राज्यसभा पढ़ ली है, लोकसभा देख ली थी। लोकसभा को राज्यसभा से कंपेयर करके पढ़े, आपको बिल्कुल इजीली समझ में आ जाएगा कि मैटर क्या है राज्यसभा में और लोकसभा में डिफरेंस क्या है। आज की क्लास में इतना ही, धन्यवाद।